फाइनली दोस्तों एक और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आपके लिए वीडियो लेके आ चुका हूँ। इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम बात करेंगे अपने ये जो ग्लोबल वर्जन आता है हमारा stable version M I U I twelve point zero point one का, इसके अंदर बीटा वर्जन कैसे install किया जाए सिक्योरिटी ऐप का और साथ ही साथ में यहाँ पर Privacy Protection ऐप का। जी हाँ दोस्तों, ये दोनों को ही आज हम अपडेट करने वाले हैं। सबसे पहले आपको मैं फ़र्क दिखा देता हूँ कि क्या कुछ यहाँ पर देखने को मिलता है। मैं यहाँ पर खोलता हूँ सिक्योरिटी वाला जो है ऐप खोलता हूँ, ठीक है, और साथ, साथ ही साथ में यहाँ पर जो आपको दिखा भी देता हूँ कि ये कौन से वर्जन पे है और ये वाला कौन से वर्जन पे है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कौन से वर्जन पे है, फोर पॉइंट फोर पॉइंट एट में, ठीक है। और ये कंट्रोल सेंटर भी आपको install करना सिखाऊंगा, जैसे कि आप देख सकते हो ये बीटा वाली है, बट इसके अंदर मैंने आपको बता रखा है इसके अंदर ट्वेल्व पॉइंट ज़ीरो पॉइंट वन घुसा हुआ है, ठीक है। और इसके अंदर हम ये वाला कंट्रोल सेंटर भी डालेंगे। तो कैसे डालना है ये सारी चीज़ें हम धीरे-धीरे करके बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कि अभी जो यहाँ पर मैं इस वाले डिवाइस के अंदर जो लेटेस्ट बीटा पे हूँ ट्वेंटी पॉइंट इलेवन पॉइंट एटीन पे, ठीक है। लास्ट टाइम वीडियो बनाया था poco x2 के लिए ऊपर, ठीक है, और इसका भी मैंने वीडियो बनाया था लास्ट टाइम twelve point zero point one के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पर चलते मैं आपको दिखा देता हूँ इसका सिक्योरिटी ऐप अभी इसके अंदर कौन सा जो है लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर चल रहा है। सेटिंग के अंदर चलते हैं दोनों की और यहाँ पर देख लेते हैं दोनों के अंदर ही भाई साहब काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस हमको देखने को मिलता है। इसके अंदर यहाँ पर जो ट्वेल्व पॉइंट ज़ीरो पॉइंट वन पे है उसके अंदर हमको फोर पॉइंट फोर पॉइंट एट देखने को मिलता है और यहाँ पर जो लेटेस्ट बीटा पे है उसके अंदर हमको फोर पॉइंट सेवन पॉइंट टू देखने को मिलता है। तो कैसे इस वाले को भी जो है हम अपडेट करेंगे, और पहले मैं सबसे पहले आपको कुछ फीचर्स दिखा देता हूँ कि क्या कुछ यहाँ पर नया देखने को मिलता है। सबसे पहले तो यहाँ पर लेआउट थोड़ा बहुत चेंजेस है, मैं नीचे रख देता हूँ दोनों को और नीचे रख के मैं दोनों का दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो यहाँ पर फोकस ले लेते हैं, फोकस ले लिया और poco x2 की डिस्प्ले हमेशा से थोड़ी सी येलोइश रहती है, तो अभी भी वही चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है हमको। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर हमको क्लीनर देखने को मिल रहा है जो कि बिल्कुल सेम है, ऐसा कुछ अलग नहीं है। और ये वाली चीज़ अगर हम देखें तो ये वाली चीज़ भी हमको बिल्कुल सेम यहाँ पर देखने को मिलती है, ऐसा भी कुछ अलग यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। मैनेज ऐप का यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है और शायद वो भी हमको यहीं कहीं देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर वो है ही नहीं मैनेज ऐप का कोई भी ऑप्शन, लेकिन यहाँ पर आपको डीप क्लीन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर मैनेज ऐप देखने को मिल रहा है। चलते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ यहाँ पर कुछ नहीं, सिर्फ गेम टर्बो का देखने को मिल रहा है लेटेस्ट वाले में, लेकिन इसके अंदर आपको बहुत बड़ी लिस्ट देखने को मिल जाती है। तो ये लिस्ट यहाँ पर मिसिंग नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप यहाँ से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको इससे भी ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लाइक क्लीनर के ये सारे ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पर टेस्ट वगैरह, गेमिंग बूस्टर हो गया यहाँ पर, और बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। बैटरी, और यहाँ पर अलग-अलग टैब्स देख सकते हो आप, बैटरी के लिए अलग है, ऐप्स के लिए अलग है, क्लीनर के लिए अलग है। तो इसको कैसे अपडेट करेंगे दोस्तों, एक यहाँ पर सिंपली हमको कुछ नहीं करना है, फाइल मैनेजर पे जाना है। यहाँ पर देख सकते हो आपको देखने को मिल जाएगा नया वाला। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक देखने को मिल जाएगा ये वाले सिक्योरिटी ऐप का, यानी 4.7.2 का, जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है। तो हम इसको इंस्टॉल करके देखते हैं क्या ये हमारे डिवाइस में इंस्टॉल होता है। वैसे तो बेसिकली इंस्टॉल हो जाना चाहिए विदाउट एनी इश्यूज। इंस्टॉल हो गया, ऐप इंस्टॉल्ड। अगर मैं नीचे अबाउट की तरफ बात करूँ तो 4.7.2 लेटेस्ट यहाँ पर जो है इंस्टॉल हो चुका है। सो इसको यहाँ पर करते हैं साइड में, और ये वॉल्यूम कंट्रोल पैनल जो है इसको कैसे हमको चेंज करना है, जैसे कि आप देख सकते हो ये काम कर रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे इंस्टॉल करना है, सिंपली आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आ, मेरे को फाइल मैनेजर पे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल रहा होगा एक फाइल का ए पी के का लिंक देखने को मिल रहा होगा, system U I control V one zero zero dot five, ठीक है। तो इसको कुछ इस तरीके से इंस्टॉल कर लेना है। लास्ट टाइम दोस्तों मैंने आपको एक लॉन्चर के बारे में बताया था, जैसे कि आप सभी को पता होगा, जैसे कि मैं दिखाता हूँ अभी, वेट करिए आप एक सेकेंड। तो लॉन्चर के बारे में ये देखिए, इसको इंस्टॉल करना है बस, बस दैट्स इट. आपकी जो ये नई वाली जो है ये देखने को आपको मिल जाएगी, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर बात कर रहा था कि लॉन्चर जो है हमारा यहाँ पर लेटेस्ट हमने इंस्टॉल तो किया, बट ये इसमें काम नहीं कर रहा है क्योंकि ये एंड्रॉयड 10 बेस्ड है, रोम 11 नहीं है। सो फ्रेंड्स ये वीडियो देखिए आप, इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अभी नहीं होता है, जैसे कि आप देख सकते हो अभी कुछ भी ऐसा नहीं होता है। अभी ये पूरा वीडियो देख सकते हो आप लोग, इसके अंदर बता रखा है बेसिकली कि क्या चीज़ें होती है, ठीक है। तो देख रहे हो आप पीछे का जो बैकग्राउंड है ऊपर नीचे हो रहा है, तो ये यहाँ पर नया आया है, इसको इंस्टॉल करके मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। लेकिन अगर आपके पास एंड्रॉयड 11 वाली रोम है, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास एंड्रॉयड 11 वाली रोम है तो आपको इसको बेशक इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको इंस्टॉल करने के लिए छोटी सी चीज़ करनी पड़ेगी, पिछला मेरा वीडियो देखना पड़ेगा। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि ये वाले जो पोको के अंदर आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, ये चीज़ मैंने आपको बताई थी कि पोको के अंदर ये वाला लॉन्चर कैसे इंस्टॉल कर सकते हो किसी भी poco device के अंदर। तो उसके अंदर ही मैंने बताया था कि इसको इंस्टॉल करना है एक जिप को मैजिक वाली, और उसके बाद दोस्तों आप काफ़ी ईजिली इसको भी इंस्टॉल कर पाएंगे। ट्राई करूँगा ये वाले EU वाले फ़ोन के अंदर इसको इंस्टॉल करने के ट्राई करूँगा और फिर देखता हूँ कि क्या होता है, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट थे दोस्तों यहाँ पर आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को यहाँ पर ज़रूर से लाइक कर लें दोस्तों। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye bye.